चंद्र देवता की पूजा करने के बाद ही अपना व्रत खोलती हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में आप जानेंगे साल 2023 में करवा चौथ का व्रत कब रहेगा, इस दिन रहने वाले शुभ मुहूर्त कौन कौन से हैं, सूर्योदय, सूर्यास्त और चंद्रोदय का समय क्या रहेगा, साथ ही शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है। अगर आप करवा चौथ व्रत की कथा भी सुनना चाहते हो तो इस दिन हमारे चैनल पर कथा सुनाई जाएगी, आप जरूर सुनिएगा। हमारे चैनल पर हर दिन सुबह के समय पौराणिक कथाएं भी सुनाई जाती हैं। अगर आपको कथाएं सुनना पसंद हो तो एक बार आप इन कथाओं को भी जरूर सुनकर देखिएगा। साल 2023 में 1 नवंबर बुधवार के दिन करवा चौथ का व्रत है और इसी दिन व्रत रखा जाएगा। व्रत सुबह से प्रारंभ होकर रात को चंद्रोदय के समय तक रहेगा। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 31 अक्टूबर मंगलवार की रात नौ बजकर इकतीस मिनट से और समाप्त होगी 1 नवंबर बुधवार की रात नौ बजकर उन्नीस मिनट तक। बुधवार का दिन है, भगवान गणेश जी को समर्पित होता है, इसलिए इस दिन का महत्व और भी अधिक बढ़ जाएगा। 1 नवंबर बुधवार को ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर उनसठ मिनट से पाँच बजकर सैंतालीस मिनट। अमृतकाल का समय रहेगा शाम सात बजकर चौंतीस मिनट से नौ बजकर तेरह मिनट तक। रोहिणी नक्षत्र रहेगा सुबह तीन बजकर अट्ठावन मिनट तक। उसके बाद में शिव योग प्रारंभ हो जाएगा। राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक रहेगा। करवा चौथ के व्रत में सरगी सुबह चार बजे से पहले पहले तक आप खा लीजिएगा। पूजा का शुभ मुहूर्त इस दिन रहेगा शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट से सात बजकर दो मिनट तक। तो शाम की पूजा इसी समय आपको करनी है जब करवा माता की आपको कथा भी पढ़नी और सुननी होती है। अब जानिए चंद्रोदय के समय के बारे में। तो चंद्रोदय का समय इस दिन रहेगा रात आठ बजकर छत्तीस मिनट पर। तो आप रात को चंद्र देवता की पूजा और अर्घ दे सकते हैं रात आठ बजकर छत्तीस मिनट के बाद से, और इसी के बाद से आप अपना उपवास किसी भी समय खोल सकते हैं। अगर आसमान में बादल हो तब भी आपको इस समय के बाद से चंद्र देवता को अर्घ देकर अपना व्रत खोल लेना चाहिए। इस व्रत में सुबह से ही सुहागिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके उपवास रखती हैं। संकल्प लेकर उपवास प्रारंभ करना चाहिए। दिन भर शांत मन से व्रत रखें। शाम के समय विधि विधान से पूजा करके चंद्र देवता को अर्घ देकर आप अपना उपवास अपने पति के हाथों से जल पीकर, जल के साथ में मिठाई खाकर अपना उपवास खोल सकते हैं। इस बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारे चैनल पर आने।